दोस्तों डिवार्मिंग डॉक्स का मुस्ट इंपोर्टेंट और बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है डॉक्स को पालने के लिए मोस्ट अप्धा टाइम क्या होता है कि लोग महेंगे डॉब्स एडप्ट ने कर पाते तो वो स्ट्रीट जो गया फिर इंडियन ब्रीड या पुए कई से एड़उट कर लेते हैं डॉक्स और आपको डिवार्मिंग बहुत इंपोर्टेंट है करवाना फिर्ट्स करके क्लिए मैंगे डॉब्स के टेबियर्ट्स के बास जराटके बडिवेट्वी inगत keeping क्वहाना पड़ता है तो अगर तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसी कुछ चीजे बताऊंगा जिससे कि आप अपने डॉक्स को घर पे घर के चीजे से बहुत सस्ते दाम में डिवर्मिंग करवा सकते हो तो वीडियो को अंतक देखना बहुत इंपोर्टन्ट होने वाला यह वीडियो बहुत इंपोर्मेटिव होने वाला अंतक द न्यूक्रिशन वाइटमिन्स फाइबर्स उसको मिल रहा है वो प्रॉपर्ली उसको एब्सॉर्ब नहीं करने देख अगर डॉक्स का ना हो तो डॉक्स को भूट लगेगा डॉक्स उल्टर चीज़े लाइक दिवार के कोने मिट्टी बगरा वो सब चाठते रहेंगे तो उ बहुत इंपॉर्मेटिव इंपॉर्टेंट है डिवर्मिंग के बारे में प्रॉपर नॉलेज वाले वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगा आप देख लेना और दोस्तों मैं आपको यह बता दो कि डिवर्मिंग अगर आपके डॉक्स को खुदाना खास्ता कोई कि serious health related issues या फिर physics related issues आपके डॉक्स को नहीं आएगा अगर आप रेगुलर डिवर्मिंग करवाए आपके डॉक्स को तो घर में क्या क्या चीज़े हैं जिससे आप डिवर्मिंग करवा सकते अपने डॉक्स को तो पहले नंबर प्याते इस तीन चीज़े बताँगा मैं पहल आठ कीietnamस कऱते हैं तो आप फूड में मिला के कभी का बार हल्दी दे सकते हो या फिर फिर हर 15 दो 15-15 दिन अब हैप 15-12 दिन बाद बाद ऑनको 1-2 दिन के लिए खाने में ठोड़ा थोड़ा continuous एक से दो दिन खाने में ठोड़ा धोड़ा हल्दी मिला करेते सकते हो उनसे क्या होगा उनकी पेट की जो कीरे है उनको वे हल्दी मार देगा और वो डैमेज कर देगा अगर आप खाने में नहीं देना चाहते हैं अब डाइरेक्ट भी उनके मुह में फीट करवा सकते हो, एक से दो दिन वो करना, एक से दो दिन एक एक टाइम पर करना, अगर आज शाम को क्या, तो कल शाम को थोरा और दे देना, बस अब वापस 15-20 दिन बाद आप करना, तो उसके जो कीरे हैं वो मर जाएंगे, तीसरा जो होता है, वो है pumpkin seeds, यहां दोस्तों pumpkin के जो seeds होता है, उनमें बहुत important ऐसे कुछ enzymes पाए जाते हैं, जो की पेट के कीरेओ के मारने के लिए बहुत important होता है, यह बहुत types के parrot के लिए भी बहुत important होता है, उनके health related issues के लिए बहुत पैरोट यह pumpkin seeds खाते भी है, पैकेट में भी आ उसको grind करना हो, grind करने के बाद जो powder है, वो एक teaspoon आप एक बार में आपको डॉक को खिला सकते हो, इसके बाद बाद बापस 15-20 दिन बाद जब आपको symptoms दिखाईते हैं, symptoms like मिटी या फिर कुछ चाट रहा हो, तो तब आप उसको deworming के लिए वो दे सकते हो, बापस 15-20 दिन ब अपको कच्चा, raw, carrot, धोके वश्च करके, फीट करवा सकते हो, उसकी कोई limit नहीं होती, आप उसको हर रोज एक एक टाम दे सकते हो, fruits and vegetables बैसे भी, डॉक्स के लिए बहुत important होता है, एप बहुत से vegetables डॉक्स खाते भी है, आप देख पा रहे होगे आप इपी वीडियो पे, तो ये थी टीन चीजे, हल्दी, pumpkin seeds और carrot, जो आपके डॉक्स को naturally deworm, मतलब उसके पेट के जो कीरे है, उनको मारने में help करते है, I hope कि वीडियो informative होगी और बहुत interesting होगी, मिलते हैं नगे वीडियो के तब तक लिए take care of your own and your pet, thank you so much.